आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। एक बार की बात है, एक व्यक्ति और उसका बेटा दोनों ही छत पर पतंग उड़ा रहे थे और पतंग बहुत ही ऊंची उड़ रही थी। वो बादलों को छू रही थी। तभी उसका बेटा अपने पिता से कहता है कि पापा, ये पतंग इस डोर से बंधी हुई है, इसी कारण वो ज़्यादा ऊंची नहीं जा पा रही है। इस डोर को तोड़ देनी चाहिए ताकि डोर कटते ही ये पतंग और भी ऊंचाई पर जा सके। बेटे की ये बात सुनकर उसका पिता उसके कहने पर पतंग की डोर को तोड़ देता है। ये देखकर बेटा बहुत खुश हो गया, क्योंकि वो पतंग डोर कट जाने से बहुत ऊंचाई पर पहुंच जाती है। लेकिन फिर कुछ समय के बाद वो कहीं दूर जाकर खुद ही नीचे गिर जाती है। ये देखकर उस व्यक्ति का बेटा उदास हो गया। फिर उसके पापा उससे कहते हैं कि बेटा, अक्सर हमें लगता है कि हम जिस ऊंचाइयों पर हैं उस ऊंचाइयों से और भी ऊपर जाने से कुछ चीज़ें हमें रोक रही हैं, जैसे हमारा अनुशासन, रिश्ते, माता-पिता और परिवार। इन सब की वजह से हमें लगता है कि हम अपने जीवन में इन सब के कारण ही सफल नहीं हो पा रहे हैं और जीवन में आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। इसीलिए इन सब रिश्तों से हमें आज़ाद होना चाहिए। बेटा, पतंग अपनी डोर से बंधे हुए रहती है और उस डोर की मदद से वो कई ऊंचाइयों को छू लेती है। उसी तरह हम भी अपने परिवार और रिश्तेदारों से बंधे हुए हैं। यदि हम इस धागे से जुड़े हुए रहेंगे तो कई ऊंचाइयों को छू लेंगे, लेकिन यदि हम इस धागे को तोड़ देंगे तो ठीक इसी पतंग की तरह कुछ समय के बाद ही हम सफलता से उड़ पाएंगे और अंत में हम नीचे गिरकर ही रहेंगे। जैसे ये पतंग तब तक ही नई ऊंचाइयों को हासिल करेगी जब तक ये अपनी डोर से बंधी है, लेकिन जैसे ही डोर कटी, जल्द ही पतंग नीचे ज़रूर गिर जाएगी। इसीलिए हमें अपने जीवन में रिश्तों की डोर से हमेशा बंधे रहना चाहिए, जिससे कि हम अपने जीवन में नई ऊंचाइयां हमेशा हासिल करते रहें। हमारे जीवन में हमें अपने माता-पिता बहुत काम करने से रोकते हैं। तुम ये नहीं करोगे, तुम वहाँ नहीं जाओगे, तुम्हें यही करना पड़ेगा, वगैरह वगैरह। वो हमें कई काम करने से रोकते हैं। क्या आपको लगता है कि वो हमें रोककर गलत कर रहे हैं? बिल्कुल भी नहीं, बल्कि वो हमारी भलाई के लिए ही हमें रोकते हैं और टोकते हैं।